बच्चो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और मेरे दोस्ट बन जाओ ताकि आपको कार्टून की मज़ेदार वीडियो मिलती रहे एक समय की बात है कालो कवा बहुत ही गरीब था उसके पास खाने तक के पैसे नहीं थे वो इधर उधर भटक कर अपना गुजारा करता अरे क्या बताओ टूनी बेहन मैं तो गरीबी से परिशान हो चुका हूँ अब और जीने का मन ही नहीं करता ऐसा मत बोलिये कालो भाया आप अपना खुद का बिजनेस क्यों नहीं शुरू करते अरे टूनी खाने के लिए तो पैसे है नहीं और तुम खुद का बिजनेस शुरू करने के लिए बोल रही हो ऐसा कैसे हो सकता है कालो भाया मेरे पास कुछ पैसे हैं आप अभी मेरे से ये पैसे ले लो बाद में मुझे जब आपका बिजनेस बरा हो जाएगा तो मुझे मेरे पैसे लोटा देना ठीक है टुन्नी बेहन तुम मुझे आज शाम को पैसे दे देना मैं तुम्हारे घर शाम को पैसे लेने आऊंगा ठीक है कालो भया आज शाम को मेरे घर पर आकर पैसे ले जाना शाम को कालो कवा टुन्नी के घर पैसे लेने के लिए निकल जाता है थोड़ी ही देर के बाद कालो कवाट उन्हीं की घर पहुँच जाता है ये लो कालो भाईया पैसे ये तो बताईए कि अब कौन सा बिजनेस शुरू करने वाले है ये एक सर्प्राइज है कल जंगल के सारे चिरियों को पता चल जाएगा कि मैं किस चीज का बिजनेस शुरू करूंगा ठीक है कालो भाईया जैसी आपकी मर्जी कालो वहाँ से पैसे लेकर चला जाता है दूसरे दिन कालो कववा वड़ापाव का बिजनेस खोल लेता है और जंगल के सारे चिरिया कालो कववे का वड़ापाव टेस्ट करने आई हुए होते है कालो भाईया आपका तो वड़ापाव बहुत ही टेस्टी है अरे हाँ कालो तुम हारा वड़ा पाव तो बहुत ही टेस्टी है मैंने इतना टेस्टी वड़ा पाव पूरे जंगल में कहीं नहीं खाया हाँ मैं सारे अच्छे क्वालिटी का समान इस्तमाल करता हूँ इसलिए मेरा वड़ा पाव पूरे जंगल में इतना टेस्टी बनता है मैं क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाईज नहीं करता अरे हाँ मैंने भी कालो भाया को देखा है सुबह सुबह ताजी ताजी पाव फैक्टरी से लाते हुए कालो भाया सारी ताजी चीजे ही इस्तमाल करते हैं तभी तो टुनी कालो का वड़ा पाव इतना टेस्टी होता है कालो का वड़ा पाव बेचते बेचते उस जंगल का सबसे अमीर पक्षी बन जाता है इस कहानी से हमें यह सीक मिलती है कि हमें कभी हार नहीं मानना चाहिए पूरे लगन और मेहनत से काम करते रहना चाहिए एक नएक दिन हमें कामियाभी जरूर मिलेगी बच्चो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राब करके हमारे दोस्त बन जाओ हम मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए लव यू और बाई